हेलो मैं यूटूब फैमिली और मैं यहां पे आज बालकनी की सफाई करही हूं तो मैंने यह हमारा कूलर है तो नाशिक में आने के बाद कूलर यूज हुआ नहीं है तो यह बाहर ही रखा हुआ है बालकनी में साइड में तो इसके उपर यह कुछ गंबले वेकरा या फिर गार्डनिंग से रिलेटर चीज़े हैं वह रखी हुई है काफी ज्यादा डस जम गया है तो बहुत इन हो गये थे साफ सफाय किये हुए तो इनके जाने के बाद मैं यही सब काम कर दियू तो उसके बाद हो जाता है लॉक डाउन तो यह उसके बाद ही आते हैं तो हम बास्केट वेगरा भी खड़े देन नहीं जा सकते हैं तो बहुत इन से पढ़ा हुआ था कि आप जा पाएंगे मार्केट आप जा पाएंगे तो फाइनली मैंने यही दिमाग लगा है कि जो काटन् तो मैंने थोरा से लोट अप लगा दिया है साइड बे ताकि वो मुझे फाड़ने की ज़रत ना पढ़े तो हो गया है फाइनल अरेंजमेंट इधर का और यहां पे साइड में मैंने यह सारे जो क्लोथ पिन होते हैं ना स्टील वाले अलग और प्लास्टिक वाले अलग वो वो रखा है और यह जो सिलेंडर देख रहे हैं आप लोग यह लानलोट का है यह गीजर का बॉक्स भी लानलोट का है उस पर कुछ उनकी चीज़े है जो सिगडी है वो भी लानलोट की है तो अभी घर में कहां यह सब रखेंगे ना तो यह सब बालकनी में ही है और अभी त की कुछ चीजें तो मैं चली सोचा चलो आज सफाई करी रही हो इधर का तो यह भी काम करी रहती हूं हलो हाई welcome back to my channel कैसे है आप लोग और अभी है दो पहल का टाइम जैसे कि मैंने पहला वीडियो शूट कर चुकी थी कटल की सबजी का अगर आप अभी तक मेरे वो उस ब्लॉग को नहीं देखे हो तो प्लीज आकर जरूर देखिएगा बहुत अच्छा लागेगा और अच्छल परसन नहीं ऐसे बैठने बैने से लगता है कि और पर बीमार पर गई तो पाथी देख के जाने के बाद मैं कुछ चीज़े सोचते रहती हूं क्या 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 काम कर सकती हूं और दो तीन चीज़ें गईस की पहला की वी आर और रेंटेट फ्लाट तो रेंटेट फ्लाट पे तो समान भी पढ़ा कर कोई फाइदा नहीं है क्योंकि ट्राबलिंग में बहुत जादा प्राब्लम होती है तीसरी चीज़ है कि मतला अब जो मेरे पास काटन रहते हैं अवेलेबल जैसे एमेजन से कुछ मंगाया तो मैं सोचती हूं कि इसका कुछ यूज कर सकती हूं क्या लगा नहीं तो पतीदेव का कहना है कि कुछ और प्लाप्स लगाएंगे मैंने बुला भी रूख जाहिए लोग्डाउन को प्रापर खुलने दीजे फिर लगाएंगे फिर पता नहीं कहां जाना हो कब जाना हो तो इन सब को लेकर गंबलों को भी लेकर जाना बहुत है क्य क्योंकि दो तीन दिन से मुझे हड़िक हो रहा है तो मैंने मुझे लगा कि कहीं लगतार लगाएं लगाई उसकी बज़े से नहीं बढ़ा तो मैंने सुचा चलो थोड़ा लूज चोंदी बना लेती हूं तो वहीं किया है तो अभी यह सब हो गया बाल करनी का अब इन आप जाड़वारु नहीं करूँगी बहार दूपी हो गया है तो गड़ में बहुत ज्यादा भी बढ़ गी एक दो दें से तो अभी जाड़ू मैं शर्ण को लगा लूँगी चाहकार लगा लूँगी देखते ह तो बागी का जो इदर का काम है वो करने चलते हैं ठीक है और फिर में को बनाना है रसमलाई ठीक है तो रसमलाई में कैसे जुगार से बनाने वाली हूँ तो देखिएगा मेरा वीडियो पुरा देखिएगा और किसी भी मॉमेंट पे अगर मेरा वीडियो आज का अच्छा प्राया होगा आपने देखा है कि ने देखा है तो दिखाती हूँ आप देखिए साउंड सेस्टम है ने यह ओवन का कार्टन है हां तो यह ओवन का कार्टन है जिस पर मैंने राधे कृष्ण की मूर्ती रखी हुई है तो अभी यह जो कार्टन इसको फेक नहीं सकते हैं क् कि फिर पाकिंग के वगरा के टाइम पर लगता है काटन मांगते हैं जा जा नहीं लहां है कोई आगिया तो इसे काटन काटन अच्छा नहीं लगता है घर में तो थोड़ा पता भी नहीं चलता है तो मैं भाई करने जा रहा हूं और डेकोरेशन के लिए भी लगेगा डेकोरेटिंग आइटम और जिसको लाने के लिए जाना पड़ेगा मार्केट जो पॉसिबल बिल्कुल नहीं है क्योंकि यहां पर मार्केट ओपन है तिल फोड़ो क्लॉक और पती देव आते हैं फाइव शिक्सों क्लॉक तो समय तक मार्केट बंद हो जाता है तो कहां जाएंगे तो अब जो होगा सब लॉक्डाउन कुलने के बाद होगा तो इस तरीगे से मैनेज करके रहना पर रहा है तो काटन को कवर करने के लिए मैं यूज करी हूँ यह ब्लाउस का पीज जो मरून कलर का है और जो किसी काम का नहीं है तो इसी को यूज करके मैं कवर करती हूँ एक्चुली यह वाले जो पिंस होते है ना बोर्ट पिन आते बोलते है उसको तो उसमें दो टाइप काते हैं कि स्टील का आता है चिप्टा जैसे और एक ही प्लास्टिक वाला तो यह जादा बेटर है इसले निकल भी जाता है और अच्छा भी लगता है लगाने के बाद तो यह इसी केल्प से में लगाती हूँ हो गया ना यह टेबल और इसक्यू परादेक्रिष्ट की फोटो और यहां व्या गया यह ऑक्सिचन प्लांट है और यह अनिवर्सरी पे दिया गया था तो अच्छली मैंने अभी अनिवर्सरी गिप्टिट ब्लॉग नहीं बनाया है पर फिर मैंने आप मेरा दिया है यह मारे जोपर बहिया बाभी रहते है अला उन्होंने दिया है ठीक है बहुत ही प्यारा कोटेशन है तो को क्या टेगो रिटिंग पीस अब यह वाला कार्डून कार्टन में लग कार्ड़ यह डियुका फिर प्ट्रा पिंक कलर में है तो कि यह तयार हो गया मेरा ट्राइपॉड का टेबल तो यही पर मेरा रत्तोलो ट्राइपॉड स्टैन्ठाग है तो मुझे दोड़ने की जोरद नहीं पड़ती हो एदर साइट से में लॉक कर दिया है चली अनिवर्सरी के दिन रसुगुले आये थे लगब एक केजी तो हाफ केजी यूज हुआ है हाफ केजी ऐसी है तो क्या हुआ है कि यह रसुगुले बहुत ही जादा मीटे है बहुत ही और चीज पताना चाहूंगे आपको कभी आप रसुगुले लाते और होता है ना दो तीन के बाद थोड़ा सा खटा होने लगता है तो उसको फेकिए मत उसको भी आप इसी तरीके से बनाएंगे ना तो वह बहुत टेस्टी बनेगा रसमलाई और खटापन तो उसका पदा वह निकाल लेंगे तो कैसे तो उसके लिए यह मैने पास चार असगुले बच्चे हुए क्योंकि एक मैंने खाया एक इन्हों ने खाया तो पथा चला बहुत मीठा है और इधर मैंने रखा है गरम पानी करने के लिए तो जैसे इसमें बॉल आता है फिर देखिए में क्या क तो पानी में बॉल आ गया है तो यह जो रस गुल्ले है इसका जो एक से थोड़ा सक बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है निकाल कर आपको इसमें डालते जाना है बहुत प्रेस करने पर वह फट जाएगा वह काम हम बाद में करने हो यह हो गया और अभी थोड़ा पांच मिनट के लिए इनको गरम पानी में ही बॉल होने देंगे अभी मैंने गैस ऑफ कर लिया है हार्ली पांच मिनट भी नहीं एक मिनट में ही यह देखिए बिलकल पचक कर आया है वह आपको समझ में आ जाएगा इसे फुला फुला था ना तो वह थोड़ा फिरा लूज होने जैसा लगे जैसे प्योर छेना होता है ना वैसा तो हमने अब इसमें से छेना निकाल लिया इसकी चाशनी थी उसको अलग कर लिया है तो यह देखिए किता पचका-पचका सा लग रही है तो यह दो निकाल लिया इसका थोड़ा अराम अराम से नहीं तो यह टूट जाएगा और देखिए कितना पानी जो था था यह गाड़ा हो गया है क्रीम कलर का हो गया तो जो चाशनी थी इसकी हो निकल गई है तो यह लग बग हाफ लीटर का दूद है मेरे पास तो इतना ही उस नहीं करने वाले हूं मैंने सूझा चलो थोड़ा दूद उबाल कर और फिर अलग कर लेती हो दाई चमाने के लिए तो अभी दूद बॉल करने के लिए रख दिया है तो अब दूद को थोड़ा जलाना है मतलब फर एक्जामपल 50 ml दूद जला लेना है तो उसे क्या सोंदापन आ जाता और एक दूद का मिठापन आ जाता है तो यह मैंने भैस का दूद लिया और मैं शुगर निया यूज करने वाले शुगर फ्री यूज करने वाले हूं तो अभी इसको बॉल आले देते हैं तो और इसको अच्छे से मैं मिला देते हूं ताक एक दम शॉप वाला वरस मलाई लगे तो थोड़ा और डाल देते हूं क्योंकि यलो कलर अच्छा लगता है दिखने में और मैं इसको अब डाल देती हूं शुगर फ्री और आप देखोंगे कितना में शुकर डाले हुए इस्पून से एक स्पून बस इतने में बहुत मीठा हो जाएगा क्योंकि दूद्ध चल चुका है काफी और ये तयार है मेरा रस और इसमें जाएगा ये तो अब मैं इसके उपर थोड़ा थोड़ा ये रस डाल देती हूँ आपकी मर्जी हो तो आप एक दो मिनट के लिए और चूले पेचारा सकते हैं इससे जो ये गुल्ला है वो थोड़ा और सॉफ्ट हो जाएगा तो वह भी बहुत टेस्ची लगता है तो मेरा बंगया रस मलाई इसको रगदी रगदी में फ्रिज में और आपने देखा होगा कि बहुत ही आसान त आप देखो रस मलाई दोनों का टोरि मेरे लेता का तो कुछ एक्स्प्रेशन में दोगे वाव रस मायाई किसे लगा जबरताष किसे लगा जबरताष तेस्टी है, हाँ, बनाए है, सच्ची, बिलिव नियु आपको, दुकान जैसा लग रहा है, बनाए तो बहुत अच्छा है, हाँ, तो आप क्लोजिंग लाइन आप ही बोलिये, आप सब लिखाए, और यूनाइटेड का गुंगाई, रस्मलाई, यह हमारे विहार का फेबरेट मिठाई है, रस्मलाई, यह है रस्मलाई, जो सुबह बनाई थी और आप लोगों से शेर की थी, तो इसके उपर मैंने गार्णिश किया है, पिस्ता से, तो कैसा लग रहा है, इनको तो पसंद आया, आप लोग बताईएगा, इनको तो बिलीव नहीं हो रहा था कि मैंने बनाया, इनको लगा कि बाहर से मंग गाया है, और सच में बहुत टेस्टी बनता है, जो रस्गुले आते हैं घर में, यम्स अगर आपको पसंद नहीं आता है, बहुत मीटा है, तो आप उसको इस तरीके से रस्मलाई में कनवर् चोगा क्योंकि वो गाडा रस बनता है तो अच्छा लगता है भैस का दूद गाय का पतला दूद होता है तो वो उतना टेस्टी नहीं लगेगा तो ट्राइ कीजेगा एक बार और अपने घर में खिलाएगा सबको बहुत पसंद आएगा कोई ट्रस्ट नहीं करेगा कि घर का बना हुआ है तो मैं भी चार एंजोई करने और आप लोग एक बार जरूर ट्राइ कीजेगा और बताईगा कमेंट बॉक्स में की कैसा लगा ठीक है तो यह वाला ब्लॉग यही तक रखती हूँ फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ने ब्लॉग में ने वीडियो के सा तब तर के लिए अपना खयाल रखना बी सेफ टेक केर गाईज बाब बाई और हाँ अगर अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक शेरल सब्सक्राइब कर लीजेगा बाई बाई गुट नाइट